हेलो गाइज वेडियो में आपको बताएंगे कैसे गर बैटे एक पुराने सीडी प्लेयर को यूज करके ब्रैंड न्यू कंडिशन हों थेटर में कैसे कनवर्ट कर सकते हैं वह हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे जो कि बिल्कूल एक सरग तरीका है यह है हमारा सीडी प्लेयर इसका यूज करके आज मैं बनाने जा रहा हूं अपना एक होम थेटर सिस्टम इसमें मैंने यह आडियो में आडियूर जो कि मैंने अमाजोन से मगवाया है जिसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दिनुगा और इसकी कीमत रख बख 200 रुपे ह है तो गाइस लेट स्टार दा वीडियो आप देखें कैसे बनाते हैं होम थेटर सिस्टम एक सीडी प्लेयर थे आज जैसे की आप मैं इसे खोल दे जा रहा हूं खोल के देखते हैं क्या होता है क्या नहीं क्या है झाल झाल आप हमें इस हिस्से को निकाल दिया और आप हमें इस हिस्से को जरूरत नहीं है तो इस हिस्से को हम साइड में रखते हैं आप देख सकते हैं मैंने अपने इस audio module को audio module से जो हमारा सो signal जाएगा वो उसके लिए मैंने ये तीन वायरें कर लिए अपने इस प्लेट से जो की फिफ फर्दर सिगनल अपने जो एम्प्लिफाइंग यूनिट होगा वहां वेजेंगे जिसके लिए आपको गाइस देखना है जहां से ये तीन वायरें लेफ्ट राइट और ग्राउंड वायर्स जो हमारे जो एम्प्लिफाइंग यून यूनिट से भी दे सकते थे इसी प्लिफाइंग यूनिट से भी दे सकते ते कमपोनेट मिलने कि फोड़ी परनवी उचकार आगैसे कि आप लोग भी अपने घर में कर सकते हैं मैंने एक पुराने parenting की ऐसे मैने इसको पावर्स आपव्लाई येने कि यूनित बनाई है जिसम को यूज़ करके मैं अपने इस ओडियो मॉड्यूल को पावर सप्लाई दूंगा ऐसे कि आप देख सकते हैं मैंने अपने अडाप्टर का कनेक्शन यहां से कर दिया है जो हमारी में पावर सप्लाई यहां लेकि उससे एक वायल लेके और एक मैंने जो हमारा में आगे पावर आउन आफ का बटन होता है वहां से दूसरी इसकी पावर सप्लाई लिए है आप देख सकते हैं हमारा यह वर्किन अडिशन में है यह हमारा चल रहा है और आप आगे मॉड्यूल को भी देख सकते हैं मॉड्यूल भी आउन हो चुका है जैसे कि हम इसे टेस्ट करने लगे है अपने DC अडाप्टर पे आप देख सकते हैं इसे जो कि यह चल रहा है हमारे DC अडाप्टर पे अडाप्टर आप देख सकते हैं फाइनली मैंने अपने आउडियो सप्लाई थी वह कनेक्ट कर दिया और यहां से लेफ्ट राइट एंड ग्राउंड जो तर अडाप्टर कर दिया अपने में और यू मॉड्यूल के साथ आप दे सकते हैं यहां पर मैंने जो हमारी पावर आउडियो की सप्लाई जो हमारे में अम्प्लिफायर में जाती है उसके साथ मैंने फाइनली कनेक्शन कर दिया है और हमारा पूरा सेटप वर्किन एडिशन में है और हमारा पूरा सेटप वर्किन एडिशन में है And here finally our amplifier is ready for the use कर दो हमारा पूरा सेटप वर्किन एडिशन में है कर दो हमारा पूरा सेटप वर्किन एडिशन में है कर दो हमारा पूरा सेट झाल झाल